हेलो फ्रेंड स्वागत आपका माय प्रोजेक्ट एजडी पर जैसा कि हम हमारी स्रीज में एक टूटल देख रहे हैं वीडियो में प्रोग्राम लिखेते तो आपने देखा होगा कि प्रोग्राम में एक प्रोग्रामिंग लेंग्वेजी का यूज़ करते हुए बना रहे थे जिसे समझने में थोड़ी प्रोग्रम हो रही थी कंपाइलर उसे पढ़ता था जा डायरेक्ट अगर कोई एसा वेक् इस तरह से यह समझ नहीं आएगा तो किसी भी प्रोग्राम को बनाने से पहले उसकी एल्गुरिदम बनाई जाती है एल्गुरिदम सिंपल यूमन रिडेवल वर्डों बनती है जिसे कोई भी व्यक्ति आसानी से देखकर समझ सकता है कि यह फ्लो हो रहा है और इस तरह से होती है कि आपका जो भी प्रोग्राम होता है उससे आप एकदम किलियर तरीके से आप उसमें करते हैं कि हमारे जो प्रोग्राम बनेगा उसकी स्टेप वन बाई वन होगी जिसे मैं आपको एक ग्जम्पल बताता हूं यह देखिए यह एक एल्गुरिदम में यह आपर शोर रहा है नम इस्टेप बाई स्टेप होई है कि इस तरह से को यह हमारी फर्स अस्टेप वे देन सेकेंड एन फोर्ट थर्ड फोर्ट तो इसमें हर सबसे चाइगा ते कि सबसे पहले स्टेप वन प्रोग्राम स्टार्ट होता है देन उसके बाद डिकलरेशिन वेर उसके बाद में read value from number one and number two then उसके बाद सब्सक्राइब जो भी हमें logical operation करना वह होगी जहां हम addition करा रहा है जो उसका sum आएगा उसे यहां पर display करा रहा है यह कोई भी एक्ति से पढ़ेगा तो हम इस तरह से एक algorithm लिखते हैं algorithm का use करते हो हम किसी भी program को को आसानी से solve कर सकते हैं उसमें को error आ जाती है तो हम algorithm को उस प्रोग्राम की सारी step को ध्यान में रखते हो उसे आसानी से resolve कर सकते हैं तो इसलिए algorithm एक programming language के साथ बहुत ही जादा उपयोगी है C में ही नहीं जो भी other language होती है जावा, PHP अगर आप इस तरह की जो भी language है उसमें भी इसका बहुत ज्यादा यूज होता है अगर किसी प्रकार की programming में दिखता रही है तो हम algorithm को इस तरह से लिखते हैं और आसानी से समझ सकते हैं तो यह था हमारा वीडियो के algorithm क्या होती है तो friends अभी की इस वीडियो में इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पस्ना रहा है तो इन्हें लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम जो भी नए वीडियो अपलोड करें उसकी रिसिंट एपड तिड़ाई ताकि यू वर वचिंग